नेपालली चालू आर्थिक बर्ष को आठ महिनामा 43 करोड को काजू आयाद करे कुछ भन्सार बिबाको तथ्यां करनुसार चालू आर्थिक बर्ष 2019 सी असी को आठ महिनामा नेपाली युनाटेट अरब इमिरेट्स युएई भारत, मोजांबिक, कतार, वियतनाम, चीन, नाइजेरिया लगाए देश बात 43 करोड 54 लाख 49 हजार उपया को काजू आयाद करे कुछ यसमा भारत बात 1 करोड 4 लाख 12 हजार, कतार बात 6 हजार, युनाटेट अरब इमिरेट्स बात 5 हजार, वियतनाम बात 1 करोड 26 लाख 56 हजार उपया को बोकरा सहित को काजू आयाद भायकुछ यसते चीन बात 49 लाख 59 हजार, भारत बात 11 करोड 33 लाख 36 हजार, मोजामबिक बात 12 करोड 46 लाख 59 हजार, नाइजेरिया बात 7 करोड 34 लाख 36 हजार, वियतनाम बात 9 करोड 25 लाख 90 हजार उपया को बोकरा बिना को काजू आयाद भायकुछ उक्ता काजु आयादबात्र सरकारले 21 करोड 64 लाख 2000 राजस्व संखलन गरिकुछा निपाली बजार मा अहिले काजु लाई प्रती किलो 18 से रुपईया सम्मा पर्षा काजु को उत्पाती ब्राजिल मा भवयको मानिन छा काजु मा चीनी को मात्रा थोरे रा फाइबर धिरे पाइँ छा मुटलाई श्वस्त राखन आवशेक परने फैट र गुणस्तर य प्रोटीन पनी पाइँ छा काजु खानाले सकती आर्जन मा सहयोग पुक्षा दिमाग को श्वास्तेलाई रामरु गर्छा रोग प्रतिरोधात मक्षे मता पनी बढ़ाउँ छा हड़ी को श्वास्तेलाई पनी रामरु गर्षा बिविन्न अधियन अनुसार काजु मा कैलोरी, प्रोटीन, फैट, कार्बोहाईड, फाइवर, कॉपर, मैगनीज, जीन्क, फोस्परस, विटामिन, के, आईरन, सेलेनियम, थियामिन पाइँ छा यसले मुटुलाई श्वास्त राखनो का साथ है, रोगत जन्य रोग बाट अपनी जोगाउँ छा काजु साला को लागी रामरु मानी छा, बिविन्न अधियन अनुसार आवश्रेक मात्रा काजु खानाले तौल खटने दिखाये का सन